बिग बॉस 11 शुरुआत से ही विवादों से घेरा हुआ है कंटेस्टेंट जुबैर खान घर से बाहर होने के बाद से ही शो के होच यानि की सलमान खान पर आरोफ लगाय जा रहे हैं जुबैर खान ने बिग बॉस के घर से बाहर आने के बाद सोशल एक्टिविस्ट शबनम शेक से मदद मागी थी अब शबनम ने आरोफ लगाया है कि सलमान के बॉडिगाट शेरा ने उन्हें गैंग रेप की धमकी दी है शबनम ने F.I.R. लिखवाई कि 20 ओक्टोबर को शेरा ने उन्हें फोन कर कहा कि यदि जुबैर के मामले को उन्हें बंद नहीं किया तो वो 10 लोगों को शबनम का गैंग रेक करने के लिए भेजेंगे इस आरोप के बाद सलमान के खास बॉडिगाट शेरा ने शबनम शेक के इन आरोपों से इनकार किया शेरा ने कहा कि न तो वो मेरा नंबर है और ना ही वेरी आवाज ना मैं उस महिला को जानता हूँ और ना मैंने कभी उससे बात की है यह सभी आरोप बेबुनियाद हैं यह लडाई टब शुरू हुई थी जब बिग बॉस के घर एक लडाई में सलमान ने जुबैर को सभी के सामने फटकार लगाई थी और कुत्ता कहकर बाहर निकाला था इसके बात से ही जुबैर बुरी तरह से सलमान को सबक सिखाने के पीछे पड़ गए है